नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी आज आपके सामने India Current Affairs 25 August 2023 का सेशन लेकर प्रस्तुत हुआ हूं। इस सेशन में जितने भी इंडिया व वर्ल्ड से भी संबंधित एक या दो Question जो इंपॉर्टेंट बनते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मेरा प्रयास रहेगा कि आपको कम समय में बेहतरीन Question दिए जाएं जिससे आपकी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी के लिए ये प्रश्न है जो रामबाण साबित हो। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास अगर साथियों आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। तो शुरुआत करेंगे साथियों सबसे पहले India Current Affairs 25 August 2023 के पहले Question से। हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम देश कौन सा बना है? भारत के लिए बहुत बड़ी बात हुई है कि भारत ने जो चंद्रयान थ्री था वह अब दक्षिणी ध्रुव पर पहुंच चुका है और ऐसा करने वाला भारत है जो प्रथम देश बन चुका है। साथियों चंद्रयान थ्री से इंपॉर्टेंट पर्सन बनेगा। आगामी जितनी भी प्रतियोगिता परीक्षा होगी परीक्षा के लेवल के हिसाब से चंद्रयान थ्री से प्रश्न पूछे जाएंगे। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम देश कौन बना है? तो आपका आंसर होना चाहिए भारत बना है। चंद्रयान थ्री को 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया था। इसके लिए रॉकेट का नाम L V M three M four था। यह भी पूछा जा सकता है कि इसके रॉकेट का क्या नाम था, वो आपको पता होना चाहिए, L V M three M four. इसके लिए बजट है जो 615 करोड़ रुपए का था। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, आपसे पूछ ले बजट कितना था तो आपका आंसर होना चाहिए 615 करोड़ का। <coughs> इसके निदेशक कौन थे? रॉकेट निदेशक थे बिजू सी थॉमस और मिशन की एसोसिएट प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन थी? कल्पना कलाहस्ती थी। इन सभी के सहयोग से और समस्त देशवासियों की जो इच्छा थी कि चंद्रयान थ्री पहुंचे, उसके तहत है जो चंद्रयान थ्री है जो पहुंच चुका है दक्षिणी ध्रुव पर। ऐसा करने वाला जो भारत है जो पहला देश है बन चुका है। इससे संबंधित कब लॉन्च किया गया था चंद्रयान थ्री को? 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया। इसके रॉकेट का नाम L V M three M four था। इसके लिए जो बजट है जो 615 करोड़ का था। रॉकेट निदेशक कौन थे? बिजू सी थॉमस थे। मिशन की एसोसिएट डायरेक्टर कौन थी? कल्पना कलाहस्ती थी। ये 40 दिन के बाद पहुंचा है साथियों। ये प्रश्न भी बन सकता है कि कब पहुंचा है, तो 40 दिन के बाद पहुंचा, यानी 14 जुलाई को इसको ढाई बजे के आसपास इसको लॉन्च किया गया और ये जो 23 तारीख थी उसको पहुंचा है। तो आप यहां से दिन काउंट कर लेना, 40 दिन के बाद पहुंचा है। ये इंपॉर्टेंट रहेगा, आपसे पूछ सकता है कितने दिन के बाद पहुंचा है, तो 40 दिन के बाद पहुंचा है। आगे बढ़ेंगे, अगले Question पर अपने बात करेंगे साथियों। अगला Question है, हाल ही में राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? इंपॉर्टेंट Question है साथियों, जिन प्रतियोगिता परीक्षा में India Current Affairs पूछा जाता है वहां से यह प्रश्न पूछा जा सकता है। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो प्रकाश श्रीवास्तव को बनाया गया है। अब ये प्रकाश श्रीवास्तव कौन है? तो ये कोलकाता हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं। ये ये भी इंपॉर्टेंट रखना है कि ये कोलकाता हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं, ये भी इंपॉर्टेंट होना चाहिए। कई बार पूछ लगता है कि इनका संबंध। अब अपने बात करें तो अब राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण है, इसका गठन कब हुआ ये भी अपने को पता होना चाहिए। तो आपका आंसर होना चाहिए 18 अक्टूबर 2010 को इसका गठन किया गया था। अब प्रश्न है कि राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया? प्रकाश श्रीवास्तव को बनाया गया। और इसका गठन कब किया गया था? 18 अक्टूबर 2010 को। आगे बढ़ेंगे, अगले Question पर अपने बात करेंगे साथियों। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ये Question इंपॉर्टेंट है। आरएस प्री 2023 आपने देखा होगा आरएस 2021 का और 18 का अगर आप प्री का पेपर देखेंगे तो उसमें एक प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति के बारे में पूछा गया है, वहां ये प्रश्न इंपॉर्टेंट बन जाता है। Question है कि थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा साथियों, इस प्रकार का एक प्रश्न पूछा जाता है। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बने हैं श्रेता थाविसन। श्रेता थाविसन बने हैं। इंग्लैंड थाईलैंड की राजधानी है जो कौन सी है? बैंकॉक है, ये आपको पता होना चाहिए। अगले Question पर अपने बात करेंगे। हाल ही में खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। हाल ही में खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदल कर क्या कर दिया गया? इंपॉर्टेंट Question है। आगामी प्रतियोगिता परीक्षा जिसमें India Current Affairs पूछा जा सकता है, वहां यह प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया? अस्मिता महिला लीग। अस्मिता महिला लीग है, इसका नाम है बदलकर कर दिया गया है। इंपॉर्टेंट Question है साथियों। केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर अस्मिता महिला लीग कर दिया। ये इंपॉर्टेंट है कि किसने किया है, तो केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने जो खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया साथियों? अस्मिता महिला लीग। आगे बढ़ेंगे, अगले Question पर अपने बात करते हैं। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, यहां से आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आज का दिन का, चंद्रयान थ्री के बाद लिख लो छपेगा, इंपॉर्टेंट है। Question पर अपने बात करेंगे कि विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत की ओर से किसने स्वर्ण जीता? अब आप कहोगे सर ये इंपॉर्टेंट क्यों है कि भारत इस प्रतियोगिता में इतने साल से क्वालिफाई किया है लेकिन कभी कोई स्वर्ण नहीं जीता है, गोल्ड नहीं जीता है, रजत भी नहीं जीता है। जिसके तहत विश्व पैरा पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत की ओर से किसने स्वर्ण जीता? हनी डबास ने जीता है। इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हुआ? ये भी इंपॉर्टेंट है। इस प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हुआ? तो इस प्रतियोगिता का आयोजन दुबई में हो रहा है। इसके अलावा राहुल जोगराजिया ने सिल्वर जीता है। ये पर्सन इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, राहुल राहुल जोगराजिया ने सिल्वर पदक जीता है। अब आपसे ये पूछ सकता है कि कौन सी कैटेगरी में हनी डबास ने है जो जीता है, तो बेहतर किलो, ये भी इंपॉर्टेंट है, बेहतर केजी, की जो कैटेगरी थी उसमें इन्होंने स्वर्ण जीता और इसी कैटेगरी में राहुल जोगराजिया ने क्या जीता है? सिल्वर जीता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है हंड्रेड परसेंट आगामी प्रतियोगिता में यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहेगी साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगले Question पर अपने बात करते हैं। हाल ही में किस राज्य में सीखो कमाओ योजना का उद्घाटन किया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों, सीखो कमाओ योजना का उद्घाटन किया गया तो मध्य प्रदेश में है जो सीखो कमाओ योजना का उद्घाटन किया गया है। 22 अगस्त से इसका क्रियान्वयन शुरू हो चुका है। वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है। इसमें क्या होगा, इस योजना में इसके साथ जो शिक्षा दी जाती है उसमें बच्चों को हस्तशिल्प के बारे में बताया जाएगा, यानी जिससे अगर वो कोई प्राइवेट भी काम करना चाहे या टेक्नोलॉजी में भी काम करना चाहे तो उस प्रकार की उनके शिक्षा दी जाएगी। यानी पढ़ाई के साथ साथ उन्हें अलग क्षेत्रों में भी कार्य के बारे में बताया जाएगा, जिसके साथ वो पढ़ाई भी कर सकें और अपने कुछ खर्चा भी कमा, खर्चा लगता है उसको वो कमा सकें, इस प्रकार का बताया है। यानी उसको रोजगार के रोजगार मिले, इस प्रकार की इसमें शिक्षा दी जाएगी। अगले प्रश्न पर बात करेंगे, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान लखनऊ ने कमल के फूलों की नई किस्म कौन सी विकसित की है? ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान लखनऊ ने कमल के फूलों की नई किस्म कौन सी विकसित की है? तो नीलम नम्मो 108 को विकसित किया गया है। इसको मणिपुर से लाया गया था। ये भी पता होना चाहिए कि इसको कहां से लाया गया था, मणिपुर से लाया गया था। और इसमें जो कमल की कमल के फूलों की नई किस्म है नीलम नमो, इसमें 108 वो हो गए 108, नीलम नमो 108। आगे बात करेंगे अगले Question पर अपने, सिंगापुर मैथ ओलंपियाड में अनिरुद्ध श्री राम ने कौन सा पदक जीता? इंपॉर्टेंट है, रजत पदक इन्होंने जीता है। कौन है? Anirudh Shri Ram. Singapore math olympiad में अनिरुद्ध श्री राम ने कौन सा पदक जीता? आपका आंसर होना चाहिए रजत पदक जीता। और ये कहां से संबंध रखते हैं? तो ये आंध्र प्रदेश से संबंध रखते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, इनका संबंध पूछ सकता है कहां से है, तो आंध्र प्रदेश से इनका संबंध रहेगा। आगे बढ़ेंगे, सिंगापुर मैथ ओलंपियाड में अनिरुद्ध श्रीराम ने कौन सा पदक जीता, ये भी पूछा जा सकता है, तो आपका आंसर होना चाहिए रजत जीता और इनका संबंध है जो आंध्र प्रदेश से है। आगे बढ़ेंगे, कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच है जो हाल ही में चर्चा में है? तमिलनाडु और कर्नाटक। कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच में है जो हाल ही में चर्चा में है? तो तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच है जो कावेरी नदी को लेकर विवाद है। कावेरी नदी है, इसका उद्गम आपको भी पता है कि जो ब्रह्मगिरी पर्वत है वहां से होता है और कर्नाटक से होता है, और ये वर्ष भर बहने वाली नदी है। अगले Question पर अपने बात करेंगे साथियों, हाल ही में बीसवीं आसियान भारत की आर्थिक मंत्रियों की बैठक कहां आयोजित की गई? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा।
हाल ही में बीसवीं आसियान भारत की आर्थिक मंत्रियों की बैठक है कहाँ आयोजित की गई? तो इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया था। अब आप कहोगे सर इसका उद्देश्य क्या था? इस बैठक का प्रमुख उद्देश्य आसियान भारत माल व्यापार समझौता जो 2009 में हुआ था, उसकी जो आर्थिक हुआ था उसकी समीक्षा करना इसका प्रमुख उद्देश्य था। बीसवीं आसियान भारत की आर्थिक मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई? तो इंडोनेशिया में आयोजित हुई। और उसका उद्देश्य जो 2009 में भारत और इंडोनेशिया के बीच में जो माल व्यापार के लिए समझौता हुआ था उसकी समीक्षा करना इसका प्रमुख उद्देश्य था। तो साथियों इस सेशन में मैंने आपके साथ India Current Affairs व वर्ल्ड Current Affairs से भी एक दो महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो शेयर किए। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। मेरा प्रयास रहता है कि साथियों आपको कम समय में बढ़िया कंटेंट दिया जाए और जिससे आप अगर दस एक दस मिनट के आसपास India Current Affairs व वर्ल्ड Current Affairs बढ़िया तरीके से तैयार कर लेंगे तो अन्य प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करें तो अन्य सब्जेक्टों को भी आप अच्छी तरह से समय दे पाएंगे। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।